स्वागत है आप सबका West Indies tour of Australia के अंदर। ये तीसरा और अंतिम ओडीआई मैच है जो डेड रबर रहने वाला है, क्योंकि इस मैच से कोई खास फर्क पड़ेगा नहीं। ऑस्ट्रेलिया सीरीज को दो जीरो से अपने नाम कर चुकी है। खेला जाएगा मैच manuka oval canberra के ऊपर। मैच टाइमिंग है सुबह के नौ बजे। तो सबसे पहले पिछले मैच की समरी देखते हैं और इस मैच के अंदर आपको एक नया प्लेयर खेलता हुआ दिखेगा, Ben McDermott. Matthew Short ruled out हो गए हैमस्ट्रिंग इंजरी की वजह से। तो आप देखो अभी फिलहाल जो सेकंड ओडीआई हुआ था वो एससीजी पे खेला गया था, जिसके अंदर ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करने आती है और इन्होंने 258 बनाया था नौ विकेट के नुकसान पे। कोई बड़ा स्कोर नहीं था, वो भी डिफेंड हो गया। एबर्ट ने 69 किया, शानदार पारी खेली, इनको प्लेयर ऑफ the match जज किया गया। मैथ्यू शॉर्ट ने 41 किया, कैम ग्रीन ने 33, लबुशेन ने 26 बनाया। मोटी का स्पेल यादगार रहा, सबसे बेहतरीन स्पेल था पूरे मैच को हम देखते हैं तो तीन विकेट निकाला अट्ठाईस रन के मात्र दस ओवर के अंदर। शेफर्ड को दो, अलजारी को भी दो विकेट मिले, मैथ्यू फोर्ड को एक सफलता मिली, इनका भी बहुत अच्छा स्पेल रहा। वेस्ट इंडीज चेस करने आती है और एक रन पे ऑल आउट हो जाती है। केसी कार्टी चालीस, शेओप ने उनतीस किया, रोस्टन चेस पच्चीस, अलजारी जोसेफ ने उन्नीस बनाया। एबर्ट को और हेजलवुड को तीन तीन विकेट मिले। सदरलैंड का डेब्यू बहुत अच्छा रहा, दो विकेट मिला इसको। हार्डी को, जैम्पा को एक एक विकेट मिला और ऑस्ट्रेलिया इस मैच को 83 रन से जीतती है और सीरीज को दो जीरो से अपने नाम कर लेती है। अब देखो आप, इस मैच के बाद हम जाएंगे टी ट्वेंटी सीरीज के लिए होबार्ट के ऊपर। पहला मैच है नौ फरवरी को डेढ़ बजे सारे टी ट्वेंटी मैचेस होंगे, तो उसकी भी वीडियो आपको मैं लाके दूंगा, तो आपको पूरे वीडियोस देखना है क्योंकि यहाँ पर आपको कंटेंट मिलता है जो आपको चाहिए एक फैंटेसी टीम के लिए। इस मैच में हम देखेंगे ऑस्ट्रेलिया का बैटिंग ऑर्डर क्या होगा, इस मैच में क्या एक्सपेरिमेंट हो सकता है। जैसे कि हमने सेकंड ओडीआई में प्रीव्यू में बात करी थी, एरन हार्डी बॉलिंग कर सकते हैं। भाई आया और उसने सात आठ ओवर का स्पेल डाला, कैम ग्रीन ने बॉल को हाथ नहीं लगाया था। रोटेशन पॉलिसी होती रहती है क्योंकि आपका जो सिलेक्शन को डिफाइन करना पड़ता है। आपने किसी प्लेयर को टीम में सिलेक्ट किया है तो आपको बताना पड़ेगा उसका रोल क्या है। तो वो लास्ट मैच में हुआ था, तो इस मैच में क्या हो सकता है देखेंगे, कौन सा यहाँ पे टॉप कैप्टनसी पिक आपको देखने को मिलेगा। क्या आपको स्टीव स्मिथ को कैप्टन करना है या फिर आपको फिर से कैम ग्रीन को बैक करना है, या फिर आप जा सकते हैं रोमारियो शेफर्ड के साथ या एबट के साथ। जो आपके क्वेश्चन है ना उनको आंसर करने की मैं कोशिश करूंगा। तो पूरा वीडियो देखना, आपको मजा आ जाएगा। और जो वेन्यू manuka oval canberra, इस वेन्यू के ऊपर आमतौर पर सिर्फ टी ट्वेंटी के मैचेस होते हैं। इस वेन्यू पे ओडीआई के मैचेस लगभग ना के बराबर हुए हैं। तो यहाँ की पिच किस तरह से बिहेव करती है पचास ओवर के गेम्स के अंदर, वो आपको बताने की कोशिश करूंगा। रिसेंटली इस वेन्यू के ऊपर मैंने Australia women versus South Africa women का पहला टी ट्वेंटी मैच कवर किया था, इसी वेन्यू के ऊपर खेला गया था। जी हाँ, मेरे पास उस पिच की भी फोटो है, वो सब आपको बताने की कोशिश करूंगा। बीबीएल के मैचेस कवर करे थे, वो भी आपको बताऊंगा यहाँ पर क्या ऑब्जर्वेशन है। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, लाइनअप्स के बाद कोई भी अपडेट आती है यहाँ पर मैं दे देता हूँ। Same for the WhatsApp channel. Manuka Oval Canberra, ये भाई साहब बहुत ही प्यारा स्टेडियम है। और आपको पता होगा जो ऑस्ट्रेलिया उसकी राजधानी अभी कैनबरा है, पहले सिडनी हुआ करती थी, ठीक है, कैपिटल। और अब देखें इस वेन्यू के ऊपर जो लास्ट मैच था ये 2 दिसंबर को खेला गया था 2020 के अंदर। ये सब 4 साल हो गए इस वेन्यू के ऊपर ओडीआई हुए। ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंडिया का मैच था। क्या होता उस मैच में, जो टीम पहले बैटिंग करने आती है 302 बनाती है 5 विकेट के नुकसान पे, फिर जो टीम चेस करने आई वो 289 बनाती है। फिर इससे पहले 378 बना 5 विकेट के नुकसान पे, जो टीम चेस करने आई दो सौ बासठ बना पाती है। फिर इससे पहले 348 बना 8 विकेट के नुकसान पे, जो टीम चेस करने आती है 323 बनाती है। तो एक अच्छा स्कोरिंग वेन्यू है। पिछले जो 3 मैचेस यहाँ पे हुए हैं तीनों के अंदर 300 के ऊपर स्कोर गया है, ये दर्शाता है यहाँ पे बड़ी बाउंड्रीज भी होती है, तो आप सिंगल डबल भी निकाल सकते हो, डॉट बॉल का प्रेशर नहीं बनता यहाँ, सबसे बड़ा फायदा यह है। और इस वेन्यू पे ऑस्ट्रेलिया 3 में से 2 मैचेस जीती है, वेस्ट इंडीज यहाँ पर एक मैच खेली है और एक मैच जीती है वेस्ट इंडीज यहाँ पे 2015 के वर्ल्ड कप के अंदर अगेंस्ट जिम्बाब्वे का मैच हुआ था। और इस वेन्यू के भी पिछले 3 मैचेस में तीनों मैचेस बैटिंग फर्स्ट करते हुए जीते गए हैं। बट आप जानते हो ऑस्ट्रेलिया चाहे बैटिंग फर्स्ट करे चाहे ऑस्ट्रेलिया बैटिंग सेकंड करे, जीत लगभग उनकी कंफर्म होती है हर मैच के अंदर। जिस तरह की वो टीम है, कोई अनहोनी हो जाए, कोई अपसेट हो जाए तो बात अलग होती है। जो लास्ट मैच था ऑस्ट्रेलिया इंडिया का, उस मैच में 9 विकेट पेसर का था, 5 विकेट वहाँ पे स्पिनर्स का था। और जो पिछले 3 मैच में उनके अंदर आप देखो, जो मैंने आपको स्कोर कार्ड भी बताया ऊपर क्या स्कोरिंग पैटर्न रहा था, उसमें पेसर्स ने 39 विकेट्स निकाले थे पहली बारी में 13, बट दूसरी पारी के अंदर दुगने 26 विकेट्स निकाले पेसर्स ने। राइट आर्म पेसर 34, लेफ्ट आर्म पेसर्स का 5 विकेट है। स्पिनर्स की बात करें, इतने इफेक्टिव नहीं दिखे थे, 7 विकेट्स निकाला है, पहली बारी के अंदर 4, दूसरी पारी के अंदर 3। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का 4, ऑफ स्पिनर्स का 1, लेग स्पिनर्स का 1, चाइनामैन का 1 विकेट है। अब चलते हैं जो पिचेस की फोटोज है रिसेंटली इसी फरवरी महीने के अंदर, ठीक है, फरवरी I think जनवरी के लास्ट वीक के अंदर यहाँ पर Australia women versus South Africa women का मैच हुआ था। तब पिच यहाँ पर ऐसी थी, आप देख सकते हैं manuka oval canberra भी लिखा आ रहा है, फर्स्ट वुमेन्स टी ट्वेंटी I, तब यहाँ पे पिच इस तरह से दिखी थी। बहुत अच्छी पिच थी, शाइन थी पिच के ऊपर अच्छी खासी। बेथ मूनी ने बहुत अच्छी पारी खेली थी चेस करते हुए और अच्छा ट्रैक है देखने में। ये देखो इस तरह से दिखता है। इसी पिच पे मोस्टली मैच खेला जाना चाहिए क्योंकि इस वेन्यू के ऊपर इतनी सारी पिचेस स्क्वायर के ऊपर शेव नहीं करी जाती। ये देख सकते हैं आप, बीबीएल के टाइम पे पिच ऐसी थी, स्वेप्सन जब डग आउट में बैठे थे तो आप देख सकते हैं ऐसे ट्रैक होता है। सामने की बाउंड्री 76 मीटर्स होती है, स्क्वायर बाउंड्रीज आपको 68 मीटर मैक्सिमम देखने को मिल सकती है। ये स्टेडियम का व्यू ये देखो आप, जब सनसेट होगा यहाँ पे, सूर्यास्त होगा, तब स्टेडियम ऐसा दिखेगा। ये देखो आप, वेदर फोकास्ट एक बड़ी चीज़ क्या है, इस मैच के स्टार्टिंग के अंदर ये मैच वहाँ पर स्टार्ट होगा डेढ़ दो बजे के आसपास। उस टाइम पे सुबह यहाँ पे बारिश हो रही होगी। वेदर फोकास्ट में दिया हुआ है कि सुबह अर्ली मॉर्निंग यहाँ पे बारिश है, दोपहर तक, फिर एक बजे के आसपास बारिश कम हो जाएगी। तो पिच आई थिंक यहाँ पे अंडर कवर्स रहेगी, ये आपको ध्यान रखना है। तो थोड़ा सा वेदर फोकास्ट यहाँ पे ओवरकास्ट रहने वाला है, तो आप टीम थोड़ा अलग स्ट्रेटेजी से बना सकते हो, वो भी आपको ध्यान रखना है। ओवरहेड कंडीशंस के अंदर पेसर्स को एडवांटेज मिल सकता है और ऑलराउंडर्स की अहमियत और बढ़ जाएगी उस टाइम पे, ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। कैसी लगी पिच रिपोर्ट बताना मेरे को कमेंट करके। दोनों टीम्स ने आपस में दो हज़ार चौबीस से सोलह के बीच में सात मैचेस खेले हैं, छः जीती है यहाँ पर ये टीम ऑस्ट्रेलिया, एक जीती है वेस्ट इंडीज। जॉश इंग्लिस ओपन करेगा जैक फ्रेसर एमसी के साथ, Cam Green, Steve Smith, Marnus Labuschagne, Ben McDermott आपको दिख जाता है, फिर Aaron Hardie, Sean Abbott, Xavier Bartlett, Zampa, Hazlewood. तो सारे के सारे राइटी बैटर्स इस टीम में, until and unless Travis Head इस मैच के अंदर खेल लेता है तो। और पिछले मैच में मेरे समझ के बाहर था किस बेसिस पे वेस्ट इंडीज ने हेड एंड वॉल जूनियर को ड्रॉप किया। एस सी जी का ग्राउंड था जहाँ पर मोटी तीन ओवर में अट्ठाईस रन देके जाता, सारे राइटी बैटर्स थे सामने। कई चीज़ें मेरे समझ के बाहर होती है। मेरा कोई बायस सिलेक्शन नहीं है, इस बंदे का फॉर्म अच्छा था, इस वजह से उसको टीम को बैक करना चाहिए था। वेन्यू भी एस सी जी था जहाँ पर आप ओशन थॉमस को खिला रहे हो, ओवर भी आपने पूरे नहीं दिए, उसको आधे ओवर कराए मैच के अंदर, तो लॉजिक नहीं था। जस्टिन ग्रीव्स ओपन करेगा लेक एथनेस के साथ, केसी गाटी, इनके ओपनर्स नहीं चले अभी तक सीरीज के अंदर। ये दो प्लेयर्स के ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है, केसी गाटी और शेहुब के ऊपर। कैवा मौज आने चाहिए, Roston Chase, Romario Shepherd, Henry Wall junior, Matthew Forde, Alzarri, Gudakesh Motie. Jack Fraser McGurk भाई ने सिर्फ चार या पांच बॉल खेली थी मैच के अंदर, ठीक है, दस रन बना गया, आउट हो गया। एक बार सेट हो गया ना भाई साहब, बहुत बुरा मारेगा। ऐसा प्लेयर है जो बीस बॉल के अंदर फिफ्टी कर जाएगा और आप कहोगे भाई क्या कर गया ये। वेन्यू भी नहीं खेला, बहुत कम प्लेयर्स इस वेन्यू के ऊपर खेले ऑस्ट्रेलिया से भी। दस, फोर्टी वन, चौदह, चौवन, फोर्टी टू, छब्बीस इसका फॉर्म रहा है। अटैकिंग इसका अंदाज है खेलने का। जॉश इंग्लिश दो मैचेस के अंदर चौहत्तर रन है, तीन कैचेस पकड़े हैं। बैटिंग फर्स्ट नौ, पैंसठ चेस पे, वेन्यू के ऊपर नहीं खेला। फॉर्म नौ, पैंसठ, बारह, अठारह, पाँच, अट्ठाईस, छब्बीस। कैम ग्रीन दो मैचेस में एक सौ दस रन है, पिछले मैच में बहुत अच्छा दिखा था, इसने पावर प्ले में भी अटैकिंग शॉट्स खेले अगेंस्ट अल्जारी और फिर बाद में आउट हो गया, बॉलिंग नहीं करी थी, खैर वो बात अलग है। देखते हैं इस मैच में क्या कर पाता है। स्टीव स्मिथ का आठ मैचेस में तीन सौ इकसठ रन, साठ की औसत है। बैटिंग फर्स्ट चौहत्तर, फोर्टी सिक्स, तिहत्तर, पाँच, चेस के ऊपर छः, अठहत्तर, उन्यासी नाबाद। तो सेवेंटीज़ में बहुत खेला है। इस शनि भी वही आला आएगा, पाँच मैच दो सौ सात रन, तिहत्तर नाबाद, इक्यावन, बहत्तर, चेस पे सात चार। इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकता है। बैटिंग फर्स्ट के अंदर कैप्टन वाइस कैप्टन आप कर सकते हैं। लास्ट मैच में अनलकी रहा था, चौपन हो गया। लबुशेन दो मैच में छब्बीस, बैटिंग फर्स्ट में बहुत बेटर प्लेयर है। वेन्यू के ऊपर सात रन है चेस करते हुए। पिछले मैच में उन्होंने इस प्लेयर को प्रीफर किया था और जॉश इंग्लिश पाँच पॉइंट का फर्क पड़ा क्योंकि इंग्लिश दो कैचेस पकड़ गया था आके। तो ये चलता रहता है, थोड़ा सा आपको लक फैक्टर भी चाहिए रहता है हमेशा। बट इस मैच के अंदर क्या आप प्रीफर करोगे मानस लबुशेन को और जॉश इंग्लिस। क्वेश्चन वो आता है, अलजारी बॉलिंग करेगा, जो जॉश इंग्लिस अटैकिंग शॉट्स खेलता है पावर प्ले में, तो उस पर भी थ्रेट रहेगा। ऐसा नहीं कि जॉश इंग्लिश आएगा मस्त फिफ्टी कर जाएगा, ज़रूरी नहीं है। एक देखने लायक बैटल होगी Alzarri versus the openers. Jack Fraser आ सकते हैं तो हेड आएगा, सारे अटैकिंग शॉट्स खेलने वाला है। बैन मैकडर्मट दो मैचेस में अट्ठाईस, बैटिंग वर्स अट्ठाईस जीरो। कैरिबियन के अंदर इसने इस टीम के अगेंस्ट खेला था और इसका लास्ट ओडीआई इनिंग्स में शतक आया था। ऑस्ट्रेलिया वर्सेस पाकिस्तान का जो मैच था लाहौर के ऊपर, शतक बनाया था मैंने गद्दाफी स्टेडियम पे। गद्दाफी था या फिर कराची, I think Gaddafi था, मैं बिना देखे बोल रहा हूँ ये सब क्योंकि मेरे को मैच थोड़ा थोड़ा याद आता है। पचास सात नाइन्टी फाइव नाबाद, छब्बीस पच्चीस तिरपन नाबाद इसका फॉर्म रहा है। एरन हार्डी दो मैचेस में छब्बीस, बैटिंग फर्स्ट करते एक विकेट है, लास्ट गेम में बॉलिंग कराई भाई ने। एबट दो मैचेस में पांच विकेटें, बॉलिंग फर्स्ट एक मैच में दो, बॉलिंग सेकंड एक मैच में तीन, इस वनवे पर खेल चुका है। चार रन बनाया था भाई ने, एक विकेट निकाला था, अस्सी रन का स्पेल था इंडिया के अगेंस्ट। इंडिया जैसी टीम या कोई बड़ी टीम्स के सामने थोड़ा सा शांत रहता है एबट, जितना मैंने ऑब्जर्व किया है। अभी इसके पास अच्छा मौका है अपनी जगह को पुख्ती करने का और ऑस्ट्रेलिया में अच्छा डालता वो। सदरलैंड का एक मैच में दो विकेट है, शानदार डेब्यू रहा भाई का। इसकी बहन भी आई थी एनाबेल सदरलैंड पिछले मैच के अंदर। और तो और जैम्पा नौ मैचेस में चौदह विकेटें, वेन्यू के ऊपर दो मैच में दो विकेट है। और बड़ी बात के बाद आपको जो एडम जैम्पा का डेब्यू है लिस्ट का न्यू साउथ वेल्स की तरफ से, इसी वेन्यू के ऊपर था करीबन तेरह चौदह साल पहले। जी हाँ, मैं भी देख रहा था डेटा, मेरे को भी एक नई चीज़ पता चली। हेजलवुड सात मैचेस में चौदह विकेटें, बॉल सेकंड में भाई साहब ये मास्टर क्लास बॉलर होता है। वेन्यू के ऊपर चार मैचेस में भाई के नौ विकेट्स हैं, वो भी बॉल सेकंड में सारे के सारे। ट्रेविस हेड सत्तावन रन से इस वेन्यू पे, सात ओवर इसमें बॉलिंग करी थी, वेन्यू हो गया क्लियर। हेड टू हेड के अंदर दो मैच में पाँच, बलेट ने हेड टू हेड के अंदर चार निकाला, लेंस मॉरिस विकेटलेस गया था, मैथ्यू शॉट मौजूद नहीं। स्टार्टिंग और हेजलवुड बलेट अगर दोनों साथ में खेलते हैं बहुत डेडली बॉलर होंगे ये, हेजलवुड और बलेट नई गेंद से। डेथ में एबट बलेट हेजलवुड। I like एथनेज दो मैचेस में सोलह बैटिंग फर्स्ट, पाँच चेस के ऊपर ग्यारह, वेन्यू के ऊपर नहीं खेला फॉर्म ग्यारह पाँच पैंतालीस चार, बहुत शांत रहा है इस पूरी सीरीज के अंदर, वैसे बहुत अच्छा प्लेयर है। जस्टिन ग्रीव्स से एक्सपेक्टेशंस बहुत थी, ब्रायन लारा को भी उन्होंने भी कहा था अच्छा प्लेयर है। दो मैचेस में नौ बैटिंग फर्स्ट, एक चेस पे आठ, बट हाई क्वालिटी बॉलर से लास्ट मैच में थोड़ा लकी भी रहा, बहुत अच्छा कैच पकड़ा था वहाँ पे सदरलैंड ने मिड ऑफ पे। अटोली आठ रन से, कोई खास परफॉर्मेंस आया नहीं भाई का, बत्तीस चौंतीस साल पे इसने I think debut किया अपना ओडीआई के अंदर। शे हो पाँच मैचेस में एक सौ इकसठ रन से भी इस पूरी सीरीज में शांत रहा है, चौदह बारह चेस पे सिक्सटी एट अड़तीस उनतीस। ये लास्ट मैच है, इनके पास लास्ट मौका इंपैक्ट मारने का, दस कैचेस पकड़े बिहाइंड the wicket. Keacy Carty एक मैच में एटी एट बैटिंग फर्स्ट करते हुए रन आउट हुआ पहले मैच में, दूसरे में इसने चालीस भी बनाया था यार, तो ये हो जाएगा एक सौ अट्ठाईस।
ठीक है, चालीस इसका चेस पे लास्ट मैच में आया था। ठीक है, स्टैट्स में करेक्शन आपको ओरली मैंने बता दिया, वेन्यू पे तो कोई नहीं खेला है। रॉस्टन चेस दो मैचेस में 84 रन, बैटिंग फर्स्ट 59, चेस पे 25। रोमारियो शेफर्ड का भी इसी सीरीज के अंदर हेड टू हुआ है, दो मैचेस में दो विकेट छह रन से, बॉलिंग फर्स्ट में अनड्रॉपेबल प्लेयर है ये। मैथ्यू फोर्ड का स्पेल लाजवाब था लास्ट गेम में, दो मैचेस में दो विकेट, इसको एक विकेट मिलना चाहिए था बट कैच ड्रॉप कर दिया था ऑशन थॉमस ने। अल्जारी चार मैचों में आठ विकेटें, मस्ट भी गए, चाहे बोथ the innings batting भी कर लेता अच्छी खासी, अच्छे शॉट्स इसके पास। मोटी का दो मैच में चार विकेटें, बहुत सारे राइटीज है, इंपॉर्टेंट होगा। ऑशन थॉमस मिडल फेस में I think यार इतना कारगिल साबित नहीं हुए। केवम हॉज, हेडन वॉल जूनियर चार मैचों में सात विकेट निकाल चुका, फाइफर इस टीम के अगेंस्ट, फॉर्म बीस रन जीरो विकेट, बीस रन दो विकेट। इस वजह से मैं कह रहा था बाय सिलेक्शन नहीं है मेरा, आ, क्योंकि भाई साहब वो मेरे को अल्लाह के पैसा नहीं दे रहा घर के ऊपर, मेरा घर नहीं चला रहा एडन वॉल जूनियर। जो रीजंस होते हैं, एक तो प्लेयर का फॉर्म वो डिजर्व करता है बंदा, तो उसके बारे में अपने को बोलना चाहिए। अगर वो बंदा डिजर्व नहीं करता भाई बोलो साइड हो जाओ, ये डिजर्व नहीं करता स्क्वाड में कैसा है, मैं ऐसा बोलता सीधा डायरेक्टली। टैडी बिशप यंगस्टर है, ये भी ओपन कराया जा सकता है, डेब्यू मिल सकता है उसको। टेवन किमलैक भी एक प्लेयर है, बट टैडी बिशप को फ्यूचर देखा जाता है। स्टार्टिंग और अल्जारी फोर्ड, डेथ ओवर के अंदर शेफर्ड अल्जारी जोसेफ डालते हैं। फोर्ड भी आया लास्ट गेम में। जैक वर्सेस किधर गया जैकी अगेंस्ट अल्जारी, पाँच बॉल दस रन एक बार आउट किया है। जॉश इंग्लिश वर्सेस अल्जारी, छः बॉल छः रन एक बार आउट किया एक इनिंग्स में। मोटी इसको भी परेशान करता है, हमने हर बार बात करी है जो जॉश इंग्लिश है वो against left arm orthodox में बिग बैश लीग में स्ट्रगल करता है। चाहे आप एग्जाम्पल उठा के देख लो, एबट क्या नाम था, स्टीव ओकीफ, वो उनको बहुत परेशान करते हैं। बहुत सारे एग्जाम्पल्स ऐसे, ये फंसते हैं भाई साहब लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने। या अगर अटैकिंग शॉट्स खेलते हैं पावर प्ले में, बीस तीस रन पे पहुंच गए, मोटी आएगा बॉलिंग करने और वो इसको आउट करके जा सकता है। कैम ग्रीन अगेंस्ट अल्जारी, अठारह बॉल चौबीस रन, चार इनिंग्स में दोबारा आउट किया। अशन थॉमस ने लास्ट मैच में आउट किया, ग्यारह बॉल में पाँच रन देंगे। स्टीव स्मिथ वर्सेस फोर्ड, कोई खास मैचअप नहीं है। लबुशेन वर्सेस मोटी, क्या ही कहने भाई के, इसको भी लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर से बहुत दिक्कत है, उनतीस इनिंग्स में दस बार आउट हो चुका है। शॉट गलत तरीके से आउट पर अच्छा खेलता है वैसे स्पिन, ये हार्डी है, एबट है, Sutherland, Travis Head, Ben McDermott versus Alzarri, आठ बॉल चार रन एक इनिंग्स में एक बार आउट किया है। Alick Athanaze versus Bartlett, Hardy, Justin Greaves versus Hazlewood Bartlett, वही नॉर्मल मैचअप यार, सबने एक एक बार आउट किया, मैं क्या ही बताऊँ आपको भी, नॉर्मल मैचअप है पूरा। Common captain Shai Hope, Steven Smith, अलग जाना तो एबट है, कैम ग्रीन है, रॉस्टन चेस, हार्डी को आप रोटेट कर सकते हैं। चलते हैं टीम्स की तरफ फटाफट। तो फिलहाल मैंने कैप्टन स्टीव स्मिथ को किया है, वाइस कैप्टन मेरे पास कैम ग्रीन है, लबुशन ले रखा है मैंने इंस्टेड ऑफ जॉश इंग्लिश, वो लास्ट मिनट मेरा कॉल रहेगा, अभी भी डिपेंड करता है। अल्जारी, एबट, मोटी, Adam Zampa, Roston Chase, Shepherd दोनों बहुत अच्छे ऑलराउंडर्स है। एरन हार्डी लिया हुआ है फिलहाल। ये दो प्लेयर्स मैं लास्ट मिनट पे चेंज करूंगा, मैं रिपीट कर रहा हूँ, लबुशन और एरन हार्डी। रोल्स देख के, टीम का कॉम्बिनेशन देख के, और हेजलवुड को भी इन्होंने मेंशन नहीं किया बॉलिंग सेक्शन के अंदर। मोस्टली हेजलवुड को सीरीज के अंदर वाइस कैप्टन नेम किया गया। मैंने जस्ट क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया का आर्टिकल देखा था जिसके अंदर वाइस कैप्टन मेंशन थे हेजलवुड, और इन्होंने आप हेजलवुड को दिखाया ही नहीं अभी तक। तो देखते हैं क्या होता है। विकेट कीपिंग सेक्शन में शे होप है, जॉश इंग्लिश है, दोनों एक अच्छे क्रिकेटर्स हैं। होप से बहुत होप है, देखते हैं, अभी तक होपलेस रहे हैं। स्टीव स्मिथ महत्वपूर्ण है, लबुशेन आपका कॉल रहेगा। केसी कार्टी बहुत अच्छा खेला है इस पूरी सीरीज के अंदर, हर मैच में पॉइंट देके गया है ये, और ये विकेट फेंकता नहीं है, स्ट्राइक रोटेट करता है, ये एंकर वाला प्लेयर है पूरा। जैसे विराट खेलते हैं स्टार्टिंग में सिंगल डबल सिंगल डबल, फिर बाद में शॉट्स खेलते हैं लास्ट के अंदर आके, जब दस ओवर मुश्किल से बचते हैं, आठ नौ ओवर बचते हैं, तब शॉट्स खेलना चालू करते हैं ये। एलेक एथनेस ये एक अटैकिंग क्रिकेटर है जो पावर प्ले में इस्तेमाल करता है फील्डिंग रेस्ट्रिक्शंस का, बट देखते हैं क्या करेगा। जैक फ्रेसर एमसी गर्ल, अभी ऑस्ट्रेलिया में दो तीन क्रिकेटर्स ऐसे हैं जो गोल्डन एरा से गुजर रहे हैं। एक तो है अपने जैक और दूसरा है विल सदरलैंड। वो देखो पिछले मैच में एटी टू पॉइंट्स दे गया। तो कुछ ऐसे प्लेयर्स होते हैं जो बहुत अच्छे फॉर्म में होते हैं और वो कुछ भी करे उनको कुछ ना कुछ पॉइंट्स मिल ही जाते हैं। उसी लिस्ट में है अभी फिलहाल। Cam Green, Roston Chase, Shepherd लिया हुआ है, Matthew Short ruled out. Hardy अगर आपको लगता है बॉलिंग करेगा तो फिर रख लेना, इस मैच में थोड़ा ट्रिकी है बताना। सदरलैंड महत्वपूर्ण है, इससे बेटर फिर आप मैथ्यू फोर्ड के साथ चले जाओ अगर आपको लग रहा हो कि मैं कंफर्म नहीं हूँ क्या होगा इस मैच में, बैटिंग भी कर लेता है, सिक्सटी सेवन पॉइंट्स देखे गया था। इसकी तरफ से आपको दस ओवर मिलते ही हैं फोर्ड की तरफ से। ये हार्डी ग्रीन इनसे क्या पता आपको ओवर्स किसके कट जाए, कोई भरोसा नहीं है। मोटी महत्वपूर्ण, बॉलेट खेलता तो रख लेना। देखते रहिए Stats Guruji, मिलते हैं टेलीग्राम के ऊपर। एंड तो मिलते हैं टेलीग्राम के ऊपर सुबह साढ़े आठ बजे, जो हर तरह हर बार मैं आपको पिक्चर्स की फोटोज वगैरह पोस्ट करके दे रहा हूँ, वैसे मैं कंटिन्यू करूँगा। जय हिंद।